नमस्कार साथियों, ravindra singh bhati पर कमेंट करके जो नए प्रदेश अध्यक्ष हैं मदन राठौर, अब उनके लिए नई मुसीबतें आ गई हैं सोशल मीडिया पर। जो ravindra singh bhati के समर्थक हैं और जो युवा हैं वो लगातार मदन राठौर को लेकर विरोध दर्ज करा रहे हैं और मदन राठौर को कह रहे हैं कि इन्हें बीजेपी के अध्यक्ष पद से हटाना चाहिए, माफ़ी की मांग कर रहे हैं और साथ ही ravindra singh bhati के समर्थन में कमेंट्स कर रहे हैं। हम आपको कुछ यूजर्स के कमेंट्स दिखाएंगे और जो लगातार काफ़ी ज़्यादा गुस्से में है और ravindra singh bhati पर जो बयान दिया गया, नए नवेले अध्यक्ष बने हैं और उससे पहले ही इस तरीके की बयानबाजी करना और एक विधायक पर कुछ इस तरीके के कमेंट करना, उसको लेकर अब लोग आपत्ति दर्ज करा रहे हैं। राजपूत समाज के लोग आपत्ति दर्ज करा रहे हैं, संगठन आपत्ति दर्ज करा रहे हैं और युवा लगातार पोस्ट कर रहे हैं। मदन राठौर अभी-अभी नए अध्यक्ष बने हैं और भाजपा ने उन्हें जिम्मेदारी दी है। मूल ओबीसी समाज से वो आते हैं और एक नई जो जिम्मेदारी दी है उपचुनाव से पहले कि ओबीसी समाज को अपनी तरफ करने के लिए एक बड़ा जिम्मेदार पद उन्हें दिया है। लेकिन अब ravindra singh bhati पर वो कमेंट करके फंस गए हैं और ये जो युवाओं के कमेंट्स हैं तो आप मदन राठौर के खिलाफ देख सकते हैं। ravindra singh bhati के जो समर्थक हैं, जो युवा उन्हें चाहने वाले हैं, वो लगातार अब मदन राठौर के खिलाफ जो बयानबाजी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मदन राठौर को इस्तीफा देना चाहिए। और उनकी बात पर बहुत से लोग कह रहे हैं कि बीजेपी को अब जो मदन राठौर का बयान है वो ले डूबेगा, उपचुनाव में नुकसान हो सकता है। लगातार ऐसे कमेंट्स सोशल मीडिया पर आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से कुछ कमेंट्स हम आपको दिखा रहे हैं। लगातार वो विरोध दर्ज करा रहे हैं और कह रहे हैं कि ravindra singh bhati ने अगर निर्दलीय चुनाव लड़ लिया तो क्या गलती कर दी, ravindra singh bhati अगर जीत गए तो क्या गलती कर दी, ravindra singh bhati अगर युवाओं की बात करते हैं तो क्या गलती कर दी। मदन राठौर ने बहुत सारी बातें कही थी और जातीय समीकरण को लेकर भी ravindra singh bhati पर उन्होंने ऐसी बातें बोली जो लोगों को भा नहीं रही है और ऐसी कुछ जो आपत्ति जता रहे हैं कि इस तरीके के आपत्तिजनक बयान वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। वो लगातार मांग कर रहे हैं कि मदन राठौर का ये बयान बीजेपी के लिए बड़ा नुकसानदायक साबित हो सकता है और जो भी बयान उन्होंने बोला है, जो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था उस दौरान ये शब्द उन्होंने कहे, तो जो लोग हैं वो लगातार मांग कर रहे हैं कि उन्हें अपने बयान को वापस लेना चाहिए और बयान पर माफ़ी मांगनी चाहिए। तो ये अब विवाद कहाँ तक पहुँचता है और कहाँ जाके थमता है, कोई भी अपडेट इस बारे में आती है हम आप तक ज़रूर बताएंगे। मदन राठौर की इस पर क्या प्रतिक्रिया आएगी और रविंद्र भाटी की इस पर क्या प्रतिक्रिया आएगी, लगातार जानते रहने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें।